नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काम्या। दोस्तों, आपने गंभीर अपराधों में लिप्त अपराधियों की फांसी के बारे में सुना होगा। आप ये भी जानते होंगे कि फांसी देने का काम सूर्योदय से पहले ही किया जाता है, यानी कि फांसी की सजा पाए अपराधी को सूर्योदय से पहले ही फांसी की सजा देने की व्यवस्था है। लेकिन क्या आपको पता है कि फांसी की सजा सूर्योदय से पहले क्यों दी जाती है? तो आइए जानते हैं कि मुजरिम को सजा सुबह ही क्यों दी जाती है। दोस्तों, अगर आपने मेरा Channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। मैं हमेशा नए नए टॉपिक पर video बनाती रहती हूँ। दोस्तों, सुबह सुबह के वक्त फांसी इसलिए दी जाती है क्योंकि जेल मैनुअल के तहत जेल के सभी कार्य सूर्योदय के बाद किए जाते हैं। फांसी के कारण जेल के बाकी कार्य में दिक्कत ना हो, ऐसा इसलिए किया जाता है। फांसी के पहले और बाद में कई तरह की प्रक्रियाएं पूरी करनी पड़ती हैं, जैसे मेडिकल टेस्ट, कई रजिस्टरों में एंट्री और कई जगह नोट्स देने होते हैं। इसके बाद लाश को उसके परिवार वालों को भी सुपुर्द करना होता है। शायद ये भी एक बड़ा कारण है सूर्योदय से पहले फांसी दिए जाने का। फांसी के 10 मिनट बाद डॉक्टरों का पैनल फांसी के फंदे में ही चेकअप करता है कि वो उस शख्स की मौत हुई है नहीं। उसके बाद उसे फांसी के फंदे से उतारा जाता है। दूसरा कारण यह भी है कि हमारे समाज में ऐसा माना जाता है कि फांसी की सजा जिसको सुनाई गई हो उसको पूरा दिन इंतजार नहीं कराना चाहिए, इससे उसके दिमाग पर गहरा असर पड़ता है, इसलिए उसे सुबह उठाया जाता है, फिर उसे नित्य कर्म से निवृत्त होकर फांसी के लिए ले जाया जाता है। अपराधी को फांसी देना समाज के लिए एक बुरी और खासी बड़ा समाचार होता है। इसका समाज में गलत प्रभाव न हो, इसको ध्यान में रखकर सूर्योदय से पहले फांसी दे दी जाती है। सुबह के वक्त कैदी भी मानसिक तौर पर भी कुछ हद तक तनाव मुक्त रहता है। गौरतलब है कि बाद में उस शख्स को उसके परिजनों को सौंप देते हैं। फांसी देते वक्त वहां पर जेल अधीक्षक के एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट और जल्लाद मौजूद रहते हैं। इनके बिना फांसी नहीं दी जा सकती। फांसी देने से पहले जल्लाद बोलता है कि मुझे माफ कर दिया जाए। हिंदू भाइयों को राम राम, मुसलमान भाइयों को सलाम। हम क्या कर सकते हैं, हम तो हुक्म के गुलाम हैं। उसके बाद फांसी दे देता है। दोस्तों, यह video आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करके बताएं। अगर आपको को अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.